नमस्कार, India News Sports में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ हेमंत कुमार और मेरे साथ मौजूद हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी Manoj Joshi जी। Manoj Joshi जी, आज हम बात करेंगे दरअसल lockdown का तीसरा चरण जो है वो अब उसको लेकर के एक नई गाइडलाइंस जारी हो गई है। चौथे चरण की ओर हम लगातार हैं, तीसरा चरण कंप्लीट हो गया है। चौथे चरण में आखिरकार गाइडलाइंस जो राज्य सरकारों को दी गई हैं केंद्र की ओर से, उसमें क्या कुछ खास है उस पर हम बात करेंगे। दरअसल आप ये तो जानते ही हैं कि lockdown का तीन जो चरण है वो कंप्लीट हो गया और उसके बाद अब चौथा चरण शुरू हो गया है। चौथे चरण में आखिरकार किस तरह के एहतियात बरते जाएंगे, क्या कुछ ढील दी जाएगी, ये सबसे बड़ी बात है। और इसको लेकर के अगर हम खेलों की बात करें तो खेलों में सबकी इस बात को लेकर के उत्सुकता है कि आखिरकार किस तरह की ढील दी गई है, क्योंकि खिलाड़ी लगातार ये कह रहे थे कि वे lockdown के तहत घर पर हैं और इस दौरान वे अपनी practice नहीं कर पा रहे हैं। तो ये मांग लगातार उठ रही थी। केंद्र सरकार की ओर से जो नई गाइडलाइन आई है उसमें कुछ प्रावधान किए गए हैं, कुछ रियायतें दी गई हैं, जैसे कि sports कॉम्प्लेक्स हैं जो इसके साथ साथ अगर खेल ग्राउंड्स की हम बात करें तो खेल stadiums को भी खोलने की बात कही गई है। इनको हम विस्तार से आपको बताएंगे और धीरे धीरे उसके बाद ये भी बताएंगे कि आखिरकार cricket के फैंस जो लगातार इस बात को लेकर के इंतजार कर रहे थे, cricket के खिलाड़ी जो इंतजार कर रहे थे कि उनको लेकर के किस तरह की रियायतें दी गई हैं। तो मनोज जी, सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि आखिरकार जो नई गाइडलाइन केंद्र सरकार की ओर से जारी की गई है उसमें चौथे चरण में खेलों को लेकर के क्या कुछ रियायतें दी गई हैं।
देखिए, जो गाइडलाइंस हैं, गाइडलाइंस में साफ तौर पर कहा गया है कि एक तो आप डिस्टेंस, मतलब जो बेसिक चीज़ें हैं, डिस्टेंस बनाकर रखिए, दूरी बनाकर रखिए। और दूरी बनाने के अलावा अगर कोई खिलाड़ी अनफिट होता है, बीमार होता है या उसको कफ की कोई दिक्कत होती है तो उसको कफ वाले खिलाड़ी को तुरंत जो है बाहर कर दिया जाए स्टेडियम से। और कोच और जो Sports स्टाफ है वो उसकी सूचना ज़रूर देंगे, नहीं तो वही उसके लिए जिम्मेदार होंगे। तो इस तरह की बेसिक बातें हैं, ये सब गाइडलाइंस में कही गई हैं।
बिल्कुल, इसके साथ साथ जैसे कि हम जिक्र कर रहे थे कि stadiums को लेकर के खिलाड़ी practice कर पाएं, इसको लेकर के क्या कुछ प्रावधान है?
देखिए, स्टेडियम खोलने की बात कही गई है और उसमें यह भी कहा गया कि खिलाड़ियों का अहित ना हो, खिलाड़ियों को स्टेडियम खोले जाएं, जो खिलाड़ी खिलाड़ियों के लिए स्टेडियम खोले जाएं और वहां दर्शक उपस्थित नहीं होंगे, दर्शकों की मौजूदगी
हम्म जी, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि दर्शक वहां पर नहीं होंगे लेकिन खिलाड़ी अपनी practice जाकर के कर पाएंगे,
कर पाएंगे। इसमें भी बहुत क्लैरिटी नहीं है।
जी।
दरअसल गृह मंत्रालय की ओर से जो जो कुछ निर्देश जारी किए गए उसमें जो सुमारीवाला साहब हैं एथलेटिक फेडरेशन के, उनको बड़ा भ्रम की स्थिति आई, उनसे बात हुई, उन्होंने कहा हमें कुछ क्लैरिटी नहीं है।
हम्म
स्टेडियम खोलने का मतलब तो ये भी हो सकता है कि आप फिटनेस के लिए वहां दौड़ लगाइए।
हम्म
अगर आपको प्रॉपर ट्रेनिंग देनी है, प्रॉपर ट्रेनिंग देने के लिए पूरा कोच होता है, कोच के साथ साथ पूरा Sports स्टाफ होता है, ये सारी चीजें होती हैं, इसका कहीं जिक्र ही नहीं है।
जी।
यही दिक्कत विजय को शर्मा जो weight lifting federation of India से जुड़े हुए कोच हैं, उनका भी यही कहना है।
जी।
तो कई जो क्लैरिटी ना होना, ये मैं समझता हूँ कि इसको बहुत जल्दी क्लियर करना चाहिए। लेकिन इन्होंने जो अपनी तरफ से गाइडलाइंस जारी कर दी हैं, सब कुछ क्लियर है, लेकिन क्या प्रोफेशनली ये लोग अपनी ट्रेनिंग को साकार कर पाएंगे, इसमें अभी तक कोई स्थिति स्पष्ट नहीं की गई।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि गृह मंत्रालय की ओर से जो गाइडलाइन जारी की गई है उसमें रियायतें देने की बात कही गई है, खेल स्टेडियम को खोलने की बात कही गई है, जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हैं उनको खोलने की बात कही गई है, लेकिन अभी तक खेल मंत्रालय की ओर से स्पष्टीकरण इस पर नहीं है। असमंजस की स्थिति है कि आखिरकार क्या वहां पर खिलाड़ी, कितने खिलाड़ी जा सकते हैं, क्या उनकी ट्रेनिंग शुरू हो पाएंगी, ये तमाम असमंजस की स्थितियां हैं।
जी हाँ, जो पेशेवर ट्रेनिंग है, जैसे ओलंपिक वर्ष था ये और इसको आगे बढ़ा दिया गया कोरोना वायरस की वजह से अगले साल के लिए, उन खिलाड़ियों को पेशेवर ट्रेनिंग की जरूरत होती है जिसमें पूरा स्पोर्ट्स स्टाफ होता है, पूरे दल बल होता है उसके अंदर।
जी जी
तो उस तरह की ट्रेनिंग की अभी छूट दी गई है या नहीं, क्योंकि अभी lockdown तो अभी बढ़ाया गया है, क्या उसके लिए इकतीस मई तक का वेट करना होगा या सिर्फ आप फिटनेस के लिए दौड़ लगा सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, उसकी तो साफ तौर पर छूट है, उसमें तो कोई मनाही नहीं है।
जी तो बिल्कुल इस इसके लिए अभी इंतजार करना होगा आखिरकार खेल मंत्रालय की गाइडलाइंस का, वो क्या अलग से आएंगी, क्योंकि काफी सारे लोगों को इस बात का इंतजार है।
पेशेवर ट्रेनिंग की अभी
बहुत सारे खिलाड़ी हैं, चाहे वो जिला स्तर से लेकर के अंतर्राष्ट्रीय स्तर के टूर्नामेंट की अपनी तैयारी कर रहे हों, तो ऐसे खिलाड़ियों को अभी फिलहाल इंतजार है। लेकिन अगर हम cricket की बात करते हैं, दरअसल cricket को लेकर के क्या कुछ कहा जा रहा है, क्या lockdown के चौथे चरण में cricket के खिलाड़ियों को लेकर के BCCI ने कुछ कहा है या cricket फेडरेशन बाकी के हैं उनका कुछ कहना है, अभी तक क्या कुछ जानकारी इसे लेकर के है?
देखिए, BCCI ने बहुत ही अपने पेशेवर रुख का परिचय दिया है, बहुत ही प्रोफेशनल उसने बात कही है। उसने कहा है जितनी हमारी राज्य इकाइयां हैं, स्टेट एसोसिएशन है, जैसे मुंबई cricket एसोसिएशन, डीडीसीए है, हैदराबाद cricket एसोसिएशन, तमाम जितने राज्य के एसोसिएशन हैं उनके ऊपर उन्होंने सारा काम छोड़ दिया है।
जी।
और साथ ही ये भी कहा है कि हमें ट्रेनिंग को लेकर, खिलाड़ियों की ट्रेनिंग को लेकर कोई हड़बड़ाहट नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है। जब तक सर, हम पूरी तरह से सरकार के हर कदम के साथ हैं और सरकार जब तक इकतीस मई तक इसकी आ, आ, इसके बाद जो है वेट एंड वॉच पे चलेंगे।
जी। हम्म।
इकतीस मई के बाद क्या स्थिति रहेगी, सरकार की तरफ से क्या घोषणा आएगी, क्या नए दिशा निर्देश आएंगे, उसका वो पालन करेंगे। लेकिन फिलहाल उन, वो कोई ट्रेनिंग या कोई कोचिंग करने के लिए नहीं जा रहे, ना उन्होंने कोई ऐसा निर्देश दिया है। जिस तरह से दुनिया भर में आप देखेंगे, इंग्लैंड ने आ, इस बुधवार से शुरू कर दिया है कि इस बुधवार से जो है गेंदबाज practice करेंगे, फिर उसके बाद गेंदबाज के बाद बल्लेबाजों का नंबर आएगा कुछ दिनों बाद। तो इस तरह से ऑस्ट्रेलिया भी इसको, इसको लेकर बहुत बेताबी दिखा रहा है और पूरी दुनिया भर में इसको लेकर उतावलापन है।
जी।
लेकिन BCCI बहुत ठंडे दिमाग से काम ले रहा है। एक मैं कहूंगा बहुत बड़ा फैसला है, स्किल डेवलपमेंट का उन्होंने जिक्र किया है, इस तरह की कोचिंग दी जा सकती है, लेकिन वो भी राज्य स्तर पर राज्य इकाइयां उसमें इनिशिएटिव लेंगी और खिलाड़ी एक एक करके या एक या दो या तीन के समूह में कोचिंग कर सकते हैं, ट्रेनिंग कर सकते हैं, लेकिन training camp जैसी कोई बात नहीं होगी।
हम्म।
ये BCCI का बड़ा फैसला है।
तो आपको क्या लगता है कि अभी इस पर क्या कुछ आ सकता है, क्योंकि आने वाले दिनों में cricket को लेकर के भी ये लगातार मांग उठ रही है कि कम से कम practice की अनुमति होनी चाहिए और उसमें भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, मास्क का इस्तेमाल करना होगा और दर्शक तो नहीं जा पाएंगे, ये तो अब साफ हो गया है।
नहीं, वो तो बात साफ है कि दर्शक नहीं आएंगे, वो सारी बातें समझ में आती हैं, लेकिन BCCI ने एक सामूहिक ट्रेनिंग, पूरे training camp जैसे एनसीए में लगती है, नेशनल cricket एकेडमी में, उस तरह से ना तो एनसीए में जाने की कोई कोशिश की है, ना किसी राज्य को मुकर्रर किया है। जबकि पिछले कुछ दिनों पहले एक सूत्रों के हवाले से यह भी खबर आ रही थी कि जो आइसोलेटेड ऐसे इलाके हैं जहां पर कोरोना वायरस का प्रकोप सबसे कम है या बिल्कुल ना के बराबर है, गोवा है, कुछ नॉर्थ ईस्ट के इलाके हैं, वहां पर कोई कोचिंग कैंप लगाया जा सकता है।
जी।
लेकिन अभी फिलहाल उस सबको प्रस्ताव को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। अभी सरकार के वेट एंड वॉच पर BCCI निर्भर है, सरकार के फैसले पर निर्भर है कि वो अगले पंद्रह दिन में क्या फैसला लेता है। लेकिन कोचिंग या ट्रेनिंग प्रोफेशनली पूरी टीम के साथ वो अभी नामुमकिन है।
जी। जी।
राज्य इकाइयां इनिशिएटिव लेंगी, वो भी इंडिविजुअल लेवल पर।
तो क्या खिलाड़ियों की ओर से भी इसे लेकर के किसी तरह की डिमांड सामने आ रही है, किसी तरह की कोई प्रतिक्रियाएं, ये जो गाइडलाइन आई हैं खेलों को लेकर के, इसको लेकर के कुछ सामने आ रही हैं?
नहीं, खिलाड़ियों को अभी वो भी वेट एंड वॉच पे चल रहे हैं, वो BCCI के हर कदम के साथ हैं, BCCI के कॉन्ट्रैक्ट के ये खिलाड़ी हैं और वो कॉन्ट्रैक्ट के खिलाड़ी BCCI के खिलाफ नहीं जा सकते। लेकिन हर कोई करने के लिए, practice करने के लिए इच्छुक है। और जैसे पिछले दिनों रोहित शर्मा ने भी कहा था कि तीन महीने हो गए उन्हें बल्ला का हाथ, बल्ले को हाथ लगाए हुए, क्योंकि पीछे वो न्यूजीलैंड टूर में भी नहीं गए थे और उसके बाद से वो एकदम अलग थलग बैठे हुए हैं, घर में बैठे हुए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो सारे बाकी सारे खिलाड़ी भी घर में ही बैठे हैं, लेकिन अपना फिजिकल फिटनेस पे वो ध्यान दे रहे हैं।
जी।
उनको वो कोच के साथ या जो आपके कंडीशनिंग और स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच हैं उनके साथ वेब के जरिए या ये कहिए कि स्काइप के जरिए वो जुड़े हुए हैं और अपनी कोचिंग, अपनी ट्रेनिंग को अंजाम दे रहे हैं। लेकिन जो प्रॉपर नेट practice होती है, नेट सेशन होता है, उसको अभी उसकी मनाही की गई है BCCI द्वारा।
जी, तो चलिए बहुत बहुत शुक्रिया मनोज जी, आपने बहुत सारी बातें बताई हैं और हमारे जो दर्शक हैं वो इस बात को तो समझ चुके हैं कि जो गाइडलाइन गृह मंत्रालय की ओर से जारी की गई है उसको लेकर के, हालांकि अभी खेल मंत्रालय की गाइडलाइंस का इंतजार है, लेकिन काफी सारे खिलाड़ी जो अपनी practice करना चाहते हैं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाना चाहते हैं, वो जा सकते हैं, दर्शक बिल्कुल नहीं जाएंगे। अभी फिलहाल खेल मंत्रालय की ओर से अगर कोई गाइडलाइन आती है तो उसको भी हम आपको पूरे विस्तार से समझाएंगे। लेकिन फिलहाल आज की जो महत्वपूर्ण जानकारी वो हमने आपको दी। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार।